सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को gyapan academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। जैसे कि आप सभी का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि मुस्कान मैम अकेले gyapan academy में अपना सब्जेक्ट का वीडियो डाल रही हैं, लेकिन Abadat Sir और अमित सर दिखाई नहीं दे रहे हैं आजकल। तो Abadat sir, Amit sir, Gyapan entrance academy एक अपना एक प्रोफेशनल चैनल है, वो भी उस पर एंट्रेंस की तैयारी कराई जाती है, जिस पर हम और अमित सर और यहाँ तक कि इवन मुस्कान मैम भी काफ़ी बिजी थी, लेकिन यहाँ पर मुस्कान मैम को समय दिया गया कि थोड़ा सा gyapan academy पर भी आप काम कर लिया कीजिए, तो वो रेगुलर थी और ज्ञापन एंट्रेंस पर भी थी। लेकिन यहाँ पर अब हम लोग का ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी से थोड़ी सी फुर्सत मिलने के बाद आपके बीच हम लोग आने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो चुके हैं। और अब यहाँ पर जब हम लोग आ गए हैं ना, तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्लास टेंथ वाले विद्यार्थी को सबसे ज़्यादा ना लाइफ में पहली बार जब बोर्ड एग्जाम देने के लिए जाते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है। लेकिन यहाँ तो टेंशन लेना नहीं ना है, टेंशन को मेंशन कीजिए कि ये बहुत आसान है, ठीक है ना। टेंशन को टेंशन समझना बहुत बड़ी टेंशन हो जाती है और बहुत बड़ी विडंबना हो जाती है। तो मेरे कहने का मतलब ये है ना कि अब यहाँ हम आपके बीच क्लास टेंथ का science का पहला लेसन रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण नाम का जो केमिस्ट्री का पहला लेसन है ना, और science के बुक का पहला लेसन है ना, मैं लेकर के आ गया हूं। और देखिएगा, मेरा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिना स्किप किए, समझ रहे हैं ना, बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखिए। मुझे लगता है कि science से जिस तरीके से लड़की से मोहब्बत होता है ना, उस तरीके से आपको science से मोहब्बत हो जाएगी। और ये पहला लेसन पढ़ने के बाद आप कमेंट करने पर मजबूर हो जाएंगे कि सर आप एक अगला लेसन भी जितना जल्दी हो सके ना लेकर के आइए, जल्दी लेकर के आइए। आप हमें बहुत जल्दी जो है ना कमेंट करके हमें जल्दी बनाने पर मजबूर करेंगे, क्योंकि मैं जो ये लेकर के आया हूँ ना, बहुत ही अच्छे विथ लॉजिक एंड ट्रिक के साथ आपके बीच ये पढ़ाने वाला हूँ और बहुत ही शानदार ये वीडियो होने वाला है। लेसन वन तो यूं हलवा समझिए, यूं चुटकियों का खेल समझिए, बहुत ही आसानी से इसी वीडियो के माध्यम से पूरा एक वीडियो में पूरा एक लेसन समाप्त होने वाला है। पूरा का पूरा शोर मचा देना है, दोस्तों में शेयर कर देना है, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना है और अंत तक देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर करके जाइएगा और एक गुरुदक्षिणा के रूप में आप इस वीडियो को अंत में स्टेटस भी लगा दीजिए। मैं पे-, मैं स्टार्टिंग में ये बात क्यों बोल दे रहा हूँ, क्योंकि समय लास्ट में नहीं मिलता है और मैं जब पढ़ाने में मगन हो जाता हूँ तो बीच में कहने की फुर्सत नहीं मिलती है। तो लिहाजा आपसे यही गुजारिश है कि आप जो है ना इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए और मुझे लगता है ना कि science से आपको इस बार प्यार हो जाएगा। और इस बार जो आप बोर्ड एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं ना, जो आप नए विद्यार्थी जो 2025 के लिए टारगेट कर रहे हैं ना कि science में मेरा नंबर कितना होना चाहिए, ध्यान में रखिएगा, रेगुलर रहिए, gyapan academy के साथ जुड़े रहिए। 95 प्लस दिलवाना मेरा काम है। बस आप स्कूल वाले से जो 20 नंबर मिलता है ना उस पर लड़ लीजिए कि हमको 20 में 20 दिलाने, दे, ले लेने के लिए, लेकिन यहाँ पर बाकी रिमेनिंग जितने भी नंबर बच रहे हैं ना, टोटल जोड़ करके आपको पंचानवे नंबर आने वाला है। बस आप सीक्वेंस के साथ रेगुलर आप हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए बिना देर के हम लोग देखते हैं रसायन विज्ञान का पहला लेसन है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। देखिए, अगर आपको लग रहा है कि ना मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रहा हूँ तो यूट्यूब ने एक फंक्शन दिया है कि आप उसे स्लो कर सकते हैं, और मैं बहुत ज़्यादा स्लो बोल रहा हूँ तो आप यूट्यूब के फंक्शन के हिसाब से आप उसके क्या करेंगे, थोड़ा सा फास्ट कर लेंगे और हमारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए रसायन विज्ञान के पहला लेसन रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, इस चैप्टर के अंतर्गत जितने भी टॉपिक को कवर करना है मैं लाइन बाय लाइन से यहाँ पर लिख दिया हूँ और प्रत्येक टॉपिक को विथ लॉजिक एंड ट्रिक के साथ एकदम स्मूथली, एकदम बहुत ही आराम इजी वे के साथ मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा और मुझे लगता है कि आपको science से बिल्कुल प्यार हो जाएगा। जी हाँ, प्यार हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर सुनिए, मैं प्रत्येक टॉपिक को यहाँ पर समझाऊंगा। अगर आपको समझने में मतलब थोड़ी सी दिक्कत होगी ना तो हम यही कहेंगे कि उसको फिर बैक जा करके उसको फिर समझने की कोशिश कीजिएगा, मुझे लगता है कि आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। सुनिए, ये बातें हो गई। और दूसरा बात ये हम कहना चाहेंगे कि अगर पढ़ते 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 बीच में अगर आप बोर फील करने लगें तो थोड़ा सा वीडियो को स्टॉप कर दीजिएगा, पानी वानी पी लीजिएगा, नाश्ता वास्ता कर लीजिएगा, थोड़ा सा घूम फिर लीजिएगा, थोड़ा सा गाना वाना सुन लीजिएगा, फिर वहीं से देखना शुरू कर दीजिएगा। मुझे लगता है कि लेसन वन आपको यूं चुटकियों में बहुत ही आसानी से परमानेंट दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए देखिए, यहाँ पर है सबसे पहले अपना टॉपिक रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण नाम का जो चैप्टर है। सबसे पहले एक टॉपिक निकल करके आता है कि अभिक्रिया किसे कहते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और एक मामूली क्वेश्चन जो हमारे और आपके बीच में ये एक फेमस क्वेश्चन रहा है कि अभिक्रिया किसे कहते हैं। देखिए, अभिक्रिया किसी दो चीज़ों का मिलना कहलाता है, मतलब मिलने की क्रिया को अभिक्रिया कहते हैं। नहीं समझ में आया? सुनिए, सपोज मान लीजिए ये मार्कर है और ये भी मार्कर है, ये दोनों चीजें आपस में मिल गई, मतलब ये अभिक्रिया हुई। अब आप कहेंगे कि नहीं सर, ये आप गलत कर रहे हैं। सुनिए, बात को समझिए, मैं रासायनिक अभिक्रिया की बात नहीं बोल रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ अभिक्रिया के बारे में समझा रहा हूं। अभिक्रिया का मतलब ही होता है अपने भाषा में दो चीजों का मिलना या दो या दो से अधिक चीजों का मिलना। जो चीजें मिक्स हो रही है ना, तो मिक्सिंग इज कॉल्ड रिएक्शन, समझ रहे हैं ना। ये दो चीजें जब आपस में मिल रही है ना, तो ये मिलने की क्रिया ही अभिक्रिया कहलाती है। तो यहां होती है बात खत्म। अब देखिए, दो चीजें कोई भी चीज मिल जाए वो अभिक्रिया कहलाएगी। अभिक्रिया एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें दो चीजें आपस में मिलती हैं और इस मिलने की क्रिया को हम अभिक्रिया कहते हैं। अब वो चाहे मतलब सपोज मान लीजिए एक केजी आटा और एक केजी मैदा ले लीजिए और दोनों को मिला दीजिए, मिल गए तो ये क्या हो गई, अभिक्रिया हो गई। लेकिन उसके फलस्वरूप कोई नया चीज बना कि नहीं बना, ये डिपेंड करता है कि ये दो चीज के मिलने के बाद सिर्फ मात्रा बढ़ा कि उसके उत्पादों में कोई परिवर्तन देखने को मिला। ध्यान रखिएगा, दो चीजों के मिलने के बाद, समझिएगा, may I have your attention please, बहुत ही आसानी से समझने की कोशिश कीजिए। दो चीजें का सिर्फ मिलना, सिर्फ दो या दो से अधिक चीजों का सिर्फ मिलना ही अभिक्रिया कहलाता है। लेकिन मिलने के फलस्वरूप जो उत्पाद बनकर निकलता है और बनने के बाद मालूम चले कि ये एक नया उत्पाद मिला और मिलने के बाद ये नया उत्पाद फिर पहले की तरह अपना वापस अपना एक रूप धारण न कर पाए, इसका मतलब कि वो एक रासायनिक अभिक्रिया है। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल के तहत समझिएगा, मैं देखिए यहाँ पर देखिए ए नाम का कोई चीज है और बी नाम का कोई पदार्थ है। ए और बी मिला, मिलने के बाद अगर ए बी जो प्रोडक्ट तैयार हुआ, समझिएगा एकदम ध्यान से, ए प्रोडक्ट और बी प्रोडक्ट, ये दोनों प्रोडक्ट जब आपस में मिला तो मिलने के फलस्वरूप जो उत्पाद हमें प्राप्त हुई ए बी, अगर ये उत्पाद एक नए उत्पाद का रूप दे रहा है, मतलब ए बी मिलने के बाद एक नया प्रोडक्ट तैयार कर दिया और ये प्रोडक्ट फिर दोबारा कभी ना ए बन सकता है ना कभी बी बन सकता है। तो इस प्रकार की प्रोसेस, इस प्रकार की प्रक्रिया और इस प्रकार के सिस्टम को हम रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ दो चीजों का मिलना यानी मिलने की प्रक्रिया अभिक्रिया कहलाती है। May I have your attention please? क्या आपको समझ में आ रहा है कि अभिक्रिया और रासायनिक अभिक्रिया में कितना का अंतर हो रहा है? अभिक्रिया मतलब सिर्फ मिलने की क्रिया को अभिक्रिया कहते हैं, लेकिन मिलने के पश्चात एक नए उत्पाद का निर्माण करना, ठीक है ना, मिलने के बाद एक नए उत्पाद का निर्माण होने की प्रक्रिया रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। समझ में आ रहा है ना? अब आपको लग रहा होगा कि हाँ सर science बहुत आसान है, ठीक है ना। अब आइए अगले मतलब टॉपिक को टारगेट करते हैं। देखिए इसमें कुछ है नहीं, लेसन वन एकदम बिल्कुल बच्चों वाली लेसन दे दिया है, सुनिएगा। अब बात करते हैं कि ए नाम का पदार्थ बी नाम के पदार्थ से अभिक्रिया कर रहा है। अभिक्रिया तो शब्द आपके दिमाग में अब गूंज रहा होगा कि अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो अब हम शब्द का इस्तेमाल करेंगे तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। ए नाम का व्यक्ति बी नाम के व्यक्ति से अभिक्रिया कर रहा है, यानी ए नाम का पदार्थ बी नाम के पदार्थ से अभिक्रिया कर रहा है। तो ये अभिक्रिया करने वाले जो होते हैं ना, ये अभिक्रिया में जो भाग लेने वाले, चूंकि ये तो हो गया अभिक्रिया, चाहे अभिक्रिया हो चाहे रासायनिक अभिक्रिया हो, ये एक सीक्वेंस क्या कहलाएगा, रासायनिक अभिक्रिया या अभिक्रिया। ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में जो यहाँ पर लेफ्ट साइड हो गया, ये राइट साइड हो गया, इस लेफ्ट साइड में जो अभिक्रिया में भाग लेते हैं ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अभिकारक कहते हैं या प्रतिकारक कहते हैं। दो नाम अलग अलग है लेकिन दोनों एक ही चीज है, ध्यान रखिएगा। ए नाम का व्यक्ति बी नाम से अभिक्रिया कर रहा है, यानी अभिक्रिया में भाग कौन कौन ले रहे हैं, ए नाम का व्यक्ति और बी नाम का व्यक्ति। तो ये दोनों क्या हो गए, अभिकारक हो गए या प्रतिकारक हो गए। आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा है? लेकिन इन ए नाम के पदार्थ और ये बी नाम के पदार्थ आपस में जो अभिक्रिया करके जो प्रोडक्ट बनाया, इस प्रोडक्ट को हम लोग क्या कहेंगे, प्रतिफल कहेंगे या उत्पाद कहेंगे या यौगिक कहेंगे। बातें समझ में आ रही ना? तीन नाम अलग अलग हैं लेकिन एक ही चीज को बोला जाता है। इस ए बी को हम क्या कह सकते हैं, प्रतिफल कह सकते हैं, उत्पाद कह सकते हैं और यौगिक कह सकते हैं। आसान है कि नहीं है? बहुत आसान है जी, बहुत आसान है। आप समझिए आगे। अब बात आती है कि ठीक है, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा टॉपिक भी खत्म हो गया, बड़ा आसानी से, बड़ा जल्दी खत्म हो गया। सर तब जल्दी जल्दी ये भी बता दीजिए कि रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं। देखिए इस लेसन से ना आपसे रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं दो नंबर के लिए क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है ना, या दो दो नंबर के लिए ये भी पूछ देता है अभिक्रिया किसे कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, या अभिकारक प्रतिकारक किसे कहते हैं, या प्रतिफल उत्पाद यौगिक किसे कहते हैं। अरे यार नाम जो है ना थोड़ा सा अलग अलग है, बट जो है ना ये प्रतिफल के ये उत्पाद के यौगिक एक ही होता है। सुनिए, अभिक्रिया अगर पूछ दे कि अभिक्रिया किसे कहते हैं तो बोलिएगा दो या दो से अधिक चीजों का मिलना ही अभिक्रिया कहलाता है। लेकिन अगर पूछ दे कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं तो आप कहिएगा दो या दो से अधिक चीजों के मिलने के पश्चात बने उत्पाद की क्रिया को रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो ये ये हो गई। अभिकारक किसे कहते हैं? तो अभिक्रिया में भाग लेने वाले को अभिकारक कहते हैं। और उत्पाद किसे कहते हैं? तो अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पाद को प्रतिफल कहते हैं या उत्पाद कहते हैं या यौगिक कहते हैं। बात अगला बन रहा है, अगला टॉपिक है कि बता दीजिए कि सर रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं। रासायनिक समीकरण मैं बताऊं, देखिए रासायनिक समीकरण chemical equation. देखिए सबसे पहला बात कि जो समीकरण होता है ना वो एक सीक्वेंस को समीकरण कहते हैं। सपोज मान के चलिए कि अगर हमको यहाँ पर मैं पॉलिटिकली थोड़ा सा एग्जांपल देना चाहूँगा, बट आप ये नहीं सोचेंगे कि मैं पॉलिटिकली किसी के साथ हूँ, ऐसा नहीं सोचिएगा, मैं I have tension please. यहाँ पर देखिए सपोज मान के चलिए कि एम वाई, आप सुने होंगे कि एम वाई समीकरण बना है, किसको जिताने के लिए? सुनिएगा ध्यान से, प्रतिफल आप क्या देखना चाहते हैं कि आरजेडी को जिता देना है। तो एम वाई समीकरण समझते हो ना, ये मुस्लिम हो गए, सुनिए सुनिएगा, प्लस यादव हो गए। अगर ये मुस्लिम यादव मिल जाते हैं तो राष्ट्रीय जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल पार्टी जीत जा रही है। सुनिएगा ध्यान से, मुस्लिम यादव। अब इस मुस्लिम यादव के एक साथ मिलना यानी कि दोनों अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं और ये दोनों मिलकर के, दोनों जात के लोग मिलकर के वोटिंग करके राष्ट्रीय जनता दल को जिता रहे हैं। इसका मतलब कि इलेक्शन में भाग कौन ले रहा है, यहाँ पर अभिक्रिया में भाग ले रहा था ना, अब शब्द को बदल दीजिए, इलेक्शन में भाग कौन ले रहा है, तो इलेक्शन में भाग ले रहा है मुस्लिम और यादव। किसको जिताने के लिए, क्या प्रतिफल देखना चाहता है, किस प्रकार के उत्पाद देखना चाहता है, ताकि राष्ट्रीय जनता दल जीत सके। अब सुनिए, इस मुस्लिम यादव को लिखना और तीर चिन्ह के बाद राष्ट्रीय जनता दल को दिखाना कि टारगेट है कि राष्ट्रीय जनता दल जीत जाए, ये दिखा दिया गया। चाहे अभिक्रिया के फलस्वरूप अभिक्रिया हो रही हो तभी दिखाइए, या जीतने के बाद भी दिखाइए कि राष्ट्रीय जनता दल अगर जीता भी है तो मुस्लिम यादव मिल करके जीता है। अभिक्रिया में ये दो लोग भाग लिए थे। इस चीज को सीक्वेंस में दिखाना ही रासायनिक समीकरण कहलाता है। अब सुनिएगा, अब यहां पर देखिए, इस रासायनिक समीकरण को हम चाहें तो मुस्लिम और यादव लिख सकते थे, लेकिन इस मुस्लिम के जगह पर एम लिख दिया और इस यादव के जगह पर वाई लिख दिया और इस राष्ट्रीय जनता दल के जगह पर आरजेडी लिख दिया, यानी कि इस सीक्वेंस को और भी संक्षिप्त करके लिखा। तो इन दोनों बातों को एक साथ लिखा जा सकता है, कैसे, तो सुनिएगा ध्यान से। रासायनिक समीकरण क्या है, तो अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों, अब इसको अभिकारकों कह सकते हैं कि नहीं कह सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी बताया कि अभिकारक किसे कहते हैं। तो अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों, अब यहाँ पर तो चुनावी माहौल का हम स्टेटमेंट नहीं देंगे क्योंकि चुनावी वाला बात खत्म। अब यहाँ पर आ जाइए आपका अपने केमिस्ट्री की भाषा को समझने के लिए, नहीं तो हम यहाँ पर कहेंगे क्या कि निर्वाचन, ठीक है ना, इलेक्शन में भाग लेने वाले जात, ठीक है ना, और उससे बनने वाले पार्टी, समझना ना, इस तरह भी हम कर सकते थे, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा। अब इसके जगह पर अब अपना भाषा में आ जाइए, केमिस्ट्री की भाषा में, जो हम लोग को एग्जाम में लिखना है। अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों और उससे बने उत्पादों का संक्षिप्त निरूपण, संक्षिप्त निरूपण समझते हैं ना, यानी संक्षिप्त नाम, ठीक है ना। अगर ये मुस्लिम है, ये यादव है, तो मुस्लिम की जगह पर एम से लिख दिया और वाई यादव की जगह पर वाई से डिनोट कर दिए, डिनोट कर दिया, और राष्ट्रीय जनता दल की जगह पर हमने आरजेडी संक्षिप्त नाम लिख दिया। इसका मतलब कि ये संक्षिप्त निरूपण हो गया कि नहीं हो गया। और इस संक्षिप्त निरूपण को एक सीक्वेंस में दिखाना ही रासायनिक समीकरण कहलाता है। फिर से इस बात को ध्यान से सुन लीजिए कि रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं। देखिए, अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों, अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों और उससे बनने वाले उत्पादों को एक सीक्वेंस में, एक क्रम में लिखा जाता है, ठीक है ना, एक संक्षिप्त क्रम में लिखा जाता है। इसी संक्षिप्त क्रम में लिखने की प्रक्रिया रासायनिक समीकरण कहलाती है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब चलिए, अब यहाँ पर देखिए बात आती है कि ठीक है सर, इतनी तो बातें समझ में आ गई कि अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों और उससे बने उत्पादों को एक क्रम में संक्षिप्त निरूपण के द्वारा लिखा जाता है, इस क्रम को हम रासायनिक समीकरण कहते हैं। तो बता दीजिए सर, रासायनिक समीकरण लिखने का नियम क्या है? नियम बताइए, नियम बताइए। <laughs> मैं बता रहा हूँ, देखिए अब इसको मैं मिटा रहा हूँ, बड़ी प्यार से मिटा रहा हूँ। देखिएगा यहीं पर मैं सब कुछ समझाने वाला हूँ, पूरा का पूरा वन लेसन का प्रत्येक टॉपिक का पोस्टमार्टम करने वाला हूँ। बस आप वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। मैंने कहा था ना कि science से आपको प्यार हो जाने वाला है। रासायनिक समीकरण लिखने के क्या नियम है? तो देखिए, सपोज मान के चलिए कि अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं Mg, Mg मतलब मैग्नीशियम, और यहाँ पर ऑक्सीजन, ठीक है ना, और बन रहा है क्या चीज, MgO। अगर इसको लिख देते हैं लेफ्ट और इसको लिख देते हैं राइट, समझिएगा, तो अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों की संख्या दो है, और दो कौन कौन है, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, और उससे बनने वाले उत्पाद कौन है, मैग्नीशियम ऑक्साइड यानी कि MgO। अब यहाँ पर इसी को टारगेट करते हुए, ठीक है ना, रासायनिक समीकरण लिखने के नियम को लिख देना, और मेरी बातों को ध्यान से सुनिए और कॉपी कलम लेकर के बैठे हुए हैं तो लिखना शुरू कर दीजिए। सुनिए, पहला लिखिएगा कि अभिक्रिया में भाग लेने वाले, चूंकि क्या बोल रहा है ना कि रासायनिक समीकरण लिखने के नियम को बताना है, तो नियम को लिखना है, कम से कम पांच को नियम तो लिखना होगा ना, पांच को नियम लिख दीजिए यार, इसमें कौन सी बड़ी बात है। देखिए पांच को नियम कैसे मैं बना रहा हूँ, हालांकि कितने लोग तीन, तीन को नियम से मतलब जो है ना इसकी समापन कर देते हैं, लेकिन नहीं, आपको ज़्यादा लिखेंगे ना तो बढ़िया नंबर मिलेगा। सुनिएगा, अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों को, इस अभिकारकों को बाईं ओर लिखा जाता है, चलिए ये हो गई, बाईं ओर लिखा जाता है। और अभिक्रिया के फलस्वरूप, आप सुनिए यहाँ पर दो नंबर में लिखना है कि अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पादों को दाईं ओर लिखा जाता है। चलिए ये भी आपने लिख दिया, लिख दिया कि नहीं लिख दिया। आप सुनिए, यहाँ पर अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों को बाईं ओर लिखा जाता है और अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पादों को दाईं ओर लिखा जाता है। ये दो नियम कंप्लीट। अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों की संख्या, ये देखिए अभिकारकों की संख्या अगर दो या इससे भी अधिक है तो उसके मध्य प्लस चिन्ह दिया जाता है, प्लस चिन्ह तब है ना। मान लीजिए मैग्नीशियम के बाद ऑक्सीजन भी अगर अभिक्रिया में भाग ले रहा है तो प्लस देकर के इसको जोड़िएगा नहीं, तो अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों की संख्या दो या दो से अधिक हो तो उसके मध्य प्लस चिन्ह दिया जाता है, यानी प्लस चिन्ह दिया जाता है। सुनिएगा ध्यान से, अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पादों की संख्या अगर दो या दो से अधिक हो, अगर इससे भी अधिक आ रहा है तो प्लस दे करके लिखा जाता है, यानी अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पादों की संख्या दो या दो से अधिक हो तो उसके भी मध्य क्या दिया जाता है, प्लस चिन्ह दिया जाता है। अब सुनिए पांचवा नियम क्या कह रहा है कि अगर अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों, ये है अभिकारकों, और उससे बने उत्पादों, इन दोनों को अलग अलग दिखाने के बीच या अलग अलग दिखाने के मध्य तीर चिन्ह द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, तो यहाँ पर हम तीर चिन्ह देते हैं। क्या बातें आपको समझ में आई कि रासायनिक समीकरण लिखने के क्या नियम है? बस यही। अगर आप थोड़ा बहुत आ, मतलब आ, बोर फील कर रहे हैं ना, तो वीडियो को स्टॉप कर दीजिए, पानी वानी पी लीजिए और थोड़ा सा घूम फिर लीजिए, गाना वाना सुन लीजिए, उसके बाद से फिर वीडियो को देखिए और थोड़ा सा प्रीवियस जा करके देखिए, फिर आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए बात आती है कि संतुलित असंतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं। मैं तो संतुलित और असंतुलित रासायनिक समीकरण को ऐसे हम कह सकते हैं कि जायज़ नाजायज़, जायज़ नाजायज़ समझते हैं ना, ये बातें जायज़ है, ये बातें नाजायज़ है। अगर मैं कह रहा हूँ कि वो आदमी अच्छा है, मैंने अच्छा बोला और मैंने कहा कि वो बातें, वो आदमी बेकार है, जबकि वो माने वो, वो इंसान अच्छा भी है, फिर भी मैं कह रहा हूँ कि बेकार, मतलब कि मैंने उसके लिए नाजायज़ बोला, ठीक है ना। यहाँ पर उसी तरीका से होता है ना कि जो समीकरण होता है, सपोज मान के चलिए M G plus O two, magnesium oxygen भाग लिया और बनाया क्या चीज, एम जी ओ। अब सुनिए यहाँ पर कह रहा है कि संतुलित रासायनिक समीकरण और असंतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, ध्यान से सुनिएगा। ये क्या है ना कि संतुलित रासायनिक असंतुलित रासायनिक समीकरण में होता क्या है कि संतुलित रासायनिक समीकरण वो समीकरण होता है जिसमें दोनों ओर परमाणुओं की संख्या बराबर हो। सुनिए, मान लीजिए ये तराजू है, अगर यहाँ पर भी वन के जी है और वहां पर भी वन के जी है तब तो बात जायज है, यानी कि ये संतुलित है। लेकिन अगर यहाँ पर वन के जी है और यहाँ पर डेढ़ के जी है तो ये तो बातें नाजायज हो गई, मतलब कि यहाँ पर तो वजन नाजायज हो गया, यहाँ पर एक के जी, यहाँ पर डेढ़ के जी, यानी अनबैलेंस हो गया। यहीं पर वही बात पूछ रहा है कि जो संतुलित और असंतुलित रासायनिक समीकरण होते हैं वो क्या कहलाते हैं। तो संतुलित रासायनिक समीकरण हम उस समीकरण को कहते हैं जिसमें दोनों ओर यानी अभिकारकों और अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पादों के दोनों के दोनों ओर परमाणुओं की संख्या अगर समान हो तो समझ लेना कि वो संतुलित रासायनिक समीकरण है। अगर दोनों ओर परमाणुओं की संख्या समान नहीं हो तो समझ लेना वो असंतुलित रासायनिक समीकरण है। तो फिर इसके लिए क्या करना चाहिए, तो इसके लिए यही करना चाहिए बाबू कि अगर दोनों ओर परमाणुओं की संख्या बराबर नहीं है ना तो इसको हम लोग संतुलित करते हैं। क्या करते हैं, बैलेंस करते हैं। सपोज मान लीजिए यहाँ डेढ़ के जी है, ये कह रहा है कि हम आधा के जी नहीं उतर सकते हैं, तुम चाहे जो कुछ भी कर लो, तो हम यहाँ पर आधा केजी चढ़ा देंगे, 500 ग्राम चढ़ा देंगे, हो गया डेढ़ डेढ़ केजी, बराबर होगा कि नहीं होगा। उसी तरीके से यहाँ पर भी होता है, अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक है और उससे बने उत्पाद दोनों और परमाणु की संख्या अगर बराबर नहीं है, असंतुलित है, तो इसको हमको संतुलित करना होता है। क्या करना होता है, देखिए एम जी एक पीस है तो इधर भी एम जी एक पीस है, लेकिन यहाँ पर दो पीस था, बेचारा यहाँ पर एक पीस हो गया। तो हम क्या करेंगे यार, हम यहाँ पर ऑक्सीजन को दो पीस बनाएंगे, तो दो पीस जैसे बनाए तो एम जी भी दो पीस हो गए, तो यहाँ पर भी हमने दो लगा दिया, हो गया, बातें जाइए।
तो यहाँ पर देखिए दो पीस Mg तो दो पीस Mg, दो पीस ऑक्सीजन तो दो पीस ऑक्सीजन, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ दो मत लगाइएगा, नहीं तो हो जाएगी नाजायज, यहाँ पर हो जाएगा आपका नंबर कट सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा, इसके आगे लगाया जाता है। हो गई बात क्लियर। अब आइए बात करते हैं अभिक्रिया के प्रकार को, संयोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया। मैं देखिए यूं चुटकियों में आपको बताने वाला हूं, और इससे ऑब्जेक्टिव भी पूछता है और इससे कुछ दो नंबर के लिए स्टेटमेंट भी पूछ देता है। सुनिए, देखिए मैं कितना आराम से समझा रहा हूं, समझिएगा इस बात को, ठीक है ना। यहां पर सुनिए, बोल रहा है कि संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। सुनिएगा, संयोजन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। संयोजन अभिक्रिया मतलब दो तत्वों के मिलने से बनने वाले उत्पाद को संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। समझ में आ गई बातें। अब सुनिए, इधर तत्व रहेगा, इधर भी तत्व रहेगा। अभी मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इधर धातु रहेगा इधर अधातु रहेगा, नहीं मेरे भाई, मैं ये कहना चाहता हूं कि इधर सिंगल तत्व रहेगा, इधर सिंगल तत्व। अगर सिंगल सिंगल तत्व रहेगा, देखिएगा इसे ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि निम्नलिखित में से कौन संयोजन अभिक्रिया का उदाहरण है या वियोजन अभिक्रिया का उदाहरण है या विस्थापन या द्विविस्थापन, अदरक लहसुन प्याज, किसी भी प्रकार की अभिक्रिया को पूछ देता है। लेकिन अगर आप मेरी बातों को समझेंगे तब ना, नहीं समझेंगे स्किप कर देंगे तो कैसे समझेंगे, घंटा समझेंगे, नहीं समझ पाएंगे। तो सुनिए, संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो संयोजन अभिक्रिया में सिंगल सिंगल दोनों ओर तत्वों की संख्या, मतलब सुनिएगा, संयोजन अभिक्रिया में क्या होता है, संयोजन अभिक्रिया में दोनों ओर सिंगल सिंगल तत्व होते हैं। जो अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक होते हैं ना, ये भी सिंगल और ये भी सिंगल, और इससे बनने वाले उत्पाद जो होते हैं ना, चाहे अणु बने चाहे यौगिक बने, नो प्रॉब्लम, ये मायने नहीं रखता है, लेकिन इससे बनने वाले उत्पाद और सिंगल सिंगल तत्व भाग लेने वाले को संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। बातें समझ में आ रही है? सुनिएगा, सपोज मान के चलिए Mg है और O2 है, बन गया MgO, समझ रहा ना, MgO। तो ये सिंगल तत्व, ये सिंगल तत्व, ये अलग अलग है, उससे भी मायने नहीं। चलिए हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलकर के क्या बना दिया, H2 अणु बना दिया। तो ये बना दिया तो ये क्या हो गया, दो तत्व सिंगल सिंगल बना। तो ये इस प्रकार की अभिक्रिया को हम संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। लेकिन जब बात आती है यहाँ पर कि संयोजन तो हो गया, वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो वियोजन का डायरेक्ट सेंस निकल कर आता है वियोग होना। जैसे अगर आपको आपकी गर्लफ्रेंड से बहुत ज़्यादा मोहब्बत होता है और वो किसी के चक्कर में पड़ करके आपको छोड़ देती है, तो आप वियोग में पड़ जाते हैं कि नहीं, आपका दिल टूट जाता है कि नहीं। दिल तो एकदम ऐसे टूटता है कि चकनाचूर हो जाता है, वो जुटने के लायक भी नहीं रहता है। तो सपोज मान के चलिए दिल का टूटना, वियोग में पड़ना, और वियोग से दिल का टूटने का सेंस आएगा। जब आएगा तो समझिए कि कोई चीज टूट रहा है। दिल एगो सिंगल था, अगर ये टूट रहा है तो अलग अलग भागों में विभक्त हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो समझिए कि वियोजन अभिक्रिया का आप एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दे सकते हैं और एक अच्छा स्टेटमेंट लिख सकते हैं।
कि वियोजन अभिक्रिया उस अभिक्रिया को कहते हैं जिसमें एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाता है, तो विभक्त होने की यह घटना वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। सपोज मान के चलिए वियोजन अभिक्रिया में होता क्या है, सुनिएगा ध्यान से, वियोजन अभिक्रिया में होता क्या है सुनिएगा, सी ए सी ओ थ्री है, सी ए सी ओ थ्री है, कैल्शियम कार्बोनेट। अब ये बेचारा बहुत बड़ा यौगिक है कि नहीं, अब ये टूट करके क्या बना, C A O plus C O two बन गया, लो सी ए ओ सी ओ टू बन गया। दो या दो, दो भी हो सकता है या दो से अधिक भी हो सकता है। तो एक बहुत बड़ा यौगिक, यानी यहां पर बातें क्या निकल कर आ रही है, सुनिएगा ध्यान से, यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो रहा है, तो इस प्रकार की घटना वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। May I have your attention please, इस बात को ध्यान में रखिएगा। आपसे उदाहरण के साथ भी ऑब्जेक्टिव पूछ लेता है या आपके स्टेटमेंट के साथ भी क्वेश्चन पूछ लेता है। संयोजन अभिक्रिया किससे कहते हैं, जिसमें सिर्फ सिंगल सिंगल दो तत्व भाग लेकर के एक अणु या यौगिक का निर्माण करते हैं, इस प्रकार की अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया कहलाती है। यानी इसमें दो तत्व मिल रहे हैं और यहाँ पर क्या है, एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो रहा है, तो विभक्त होने की यह घटना वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। बात साफ हो गई। अब आइए विस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो देखिए मैं एक बात बता रहा हूं, सुनिएगा ध्यान से। जब भी कभी विस्थापन या द्विविस्थापन अभिक्रिया को हम लोग हल करते हैं, बनाते हैं, तो आपको ना रिएक्टिविटी सीरीज याद होना चाहिए। अगर रिएक्टिविटी सीरीज याद नहीं है ना, तो इसी चैनल के शॉर्ट वाली वीडियो के सेक्शन में जाकर के देखिए, मैंने बहुत ही अच्छे विथ लॉजिक एंड ट्रिक के साथ पूरे पूरे मेटल जो बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है और जो सबसे कम रिएक्टिव मेटल है, इसके बीच के सारे तत्वों को, सारे मेटल को मैंने एक ट्रिक के माध्यम से बता दिया है, आप जरूर उसको देख लीजिएगा। उसमें मैंने ट्रिक बताया था कबासना, कबासना, ठीक है ना, फाइव एम जी, ठीक है ना, अल्जिंग क्रोमियम, अल्जिंग क्रोमियम, ठीक है ना, फीकोनिकेटिन, ठीक है ना, फीकोनिकेटिन और हाइकप प्लेटिनम गोल्ड, हाइकप प्लेटिनम गोल्ड। आप देख रहे हैं ना, कबासना से केस हो गया जाएगा क्या चीज, पोटेशियम, यानी सबसे सबसे माने रिएक्टिव मेटल पोटेशियम, यानी सबसे रिएक्टिव मेटल कौन आ गया, पोटेशियम। और हाइकप प्लेटिनम गोल्ड, गोल्ड हो गया सबसे कौन, ए यू गोल्ड, ये सबसे लीस्ट रिएक्टिव मेटल हो गए, ठीक है ना। अब सुनिए, सपोज मान के चलिए कि विस्थापन अभिक्रिया को अगर हल करना है तो विस्थापन अभिक्रिया में होता क्या है ना, सुनिएगा, विस्थापन अभिक्रिया में सुनिए, विस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है देखिएगा, एक तरफ तत्व रहेंगे और दूसरे तरफ यौगिक रहेंगे, और तब क्या होता है सुनिएगा, विस्थापन अभिक्रिया में एक तरफ तत्व और दूसरी तरफ यौगिक, और यहाँ क्या करता है, एक मजबूत अभिक्रियाशील धातु किसी यौगिक में से कमजोर अभिक्रियाशील धातु को विस्थापित कर देता है, तो विस्थापित होने की यह घटना विस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। जैसे कि सपोज मान के चलिए, यहाँ पर देख लीजिएगा, अगर मान के चलिए कि पोटेशियम है और प्लस एच सी एल है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए पोटेशियम एक नंबर में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो आ रहा है ना। तो यहाँ पर एक सिंगल तत्व हो गया और यहाँ पर यौगिक हो गया। तो अब क्या करेगा, एक तरफ तत्व और दूसरी तरफ यौगिक रहता है, यही सिंबल है, ध्यान में रखिएगा, एक तरफ तत्व और दूसरी तरफ यौगिक। ये देखते ही समझ जाइएगा ये विस्थापन अभिक्रिया। और इस विस्थापन अभिक्रिया को तो सिंगल डिस्प्लेसमेंट के नाम से भी जानते हैं, एकल विस्थापन के नाम से भी जानते हैं। तो देखिए ये हो गया पोटेशियम ना, ये हो गया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अब ये क्या करेगा, तुरंत हाइड्रोजन को लतियाएगा, बोलेगा चल हट यार, तुम्हारा तो औकातें क्या है हमसे लड़ने का, मैं एक नंबर स्थान पर आता हूँ, इसके नीचे का जितना भी आएगा ना सबको मैं लतिया सकता हूँ। इतना रिएक्टिव पर्सन है ना ये, इतना अभिक्रियाशील और इतना रिएक्टिव पर्सन है ना, ये किसी से भी मतलब झगड़ जाएगा और जीत जाएगा। पोटेशियम एच को विस्थापित कर दिया और क्या कर दिया, बना दिया के सी एल और प्लस एच टू को विस्थापित कर दिया, हो गया, बातें खत्म। इस प्रकार की अभिक्रिया क्या कहलाती है, विस्थापन अभिक्रिया। अब आइए बात करते हैं किसका, सुनिएगा ध्यान से। अब बात करते हैं द्विविस्थापन, द्विविस्थापन अभिक्रिया। सुनिएगा, द्विविस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है। द्विविस्थापन से द्वि समझ रहे हैं ना, यानी डबल डिस्प्लेसमेंट, यानी इसमें क्या होता है ना कि दोनों तरफ यौगिक होते हैं, दोनों तरफ देखिए यहां पर भी यौगिक, यहां पर भी यौगिक, यानी इसमें जो भाग लेने वाले होते हैं ना ये दोनों तरफ यौगिक होते हैं, और इसमें आयनों का आदान प्रदान होता है, और साथ ही साथ इसमें भी मजबूत अभिक्रियाशील धातु अपने से कम अभिक्रियाशील धातु को लात मारता है, हटाता है, और उसके बाद से वो इसका स्थान लेता है, वो उसका स्थान लेता है, और तब जाकर के फिर अलग अलग कंपाउंड का निर्माण कर देता है। सपोज मान के चलिए कि यहाँ पर C U S O four plus K two S O four K C L, चलिए के सी एल, ठीक है ना, अभिक्रिया करता है तो पोटेशियम देखिएगा ध्यान से लगाइए कि कॉपर और पोटेशियम में सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील धातु कौन है। अगर आप हमारे ट्रिक को नहीं देखेंगे तो देख लीजिएगा, तभी जाकर मैंने कहा ना कि यहाँ पर जरूरत पड़ेगी, पड़ भी रहा है। पोटेशियम सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील धातु, एकदम मोर रिएक्टिव मेटल है। पोटेशियम क्या करेगा, कॉपर को लात मारेगा, चल हट, उसके बाद से आ जाएगा के टू एस ओ फोर। आ गया, बात है क्लियर। अब यहाँ पर आइए, सी यू बेचारे अब क्या करेंगे, C U C L two के साथ अपना क्या करेंगे, बैठ बैठा लेंगे, अपना साझा कर लेंगे। तो चलिए सी यू क्या किया, जो बचे हुए क्लोरीन है इनके साथ आ जाओ मेरे भाई, अब तुम ही ना मेरा साथ दे सकते हैं, मतलब कि C U C L two के साथ अभिक्रिया करके कॉपर क्लोराइड बना देगा, और ये पोटेशियम कॉपर को जैसे कि विस्थापित कर ही दिया, इसलिए के टू एस ओ फोर बना दिया। तो यहाँ पर देखना ना, दोनों बगल आयनों का भी आदान प्रदान हो रहा है, प्लस दोनों एक दूसरे को लतिया भी रहा है। तो इस प्रकार की अभिक्रिया को द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। अब जाकर के एग्जाम में मत लीजिएगा सर आपने जो बताया उसके हिसाब से मैंने लिख दिया। क्या लिखा कि सर द्विविस्थापन अभिक्रिया पूछा था ना, तो मैंने लिख दिया क्या कि दोनों ओर यौगिक होते हैं और दोनों एक दूसरे को लतियाते हैं, और लतियाने की इस प्रक्रिया को भी द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। ऐसा मत कहिएगा, ऐसा मत लिखिएगा, ठीक है ना। अब सुनिए, बात आती है द्विविस्थापन तो हो गया, अब बात करते हैं ऑक्सीकरण अवकरण अभिक्रिया।
सुनिएगा, ऑक्सीकरण अवकरण अभिक्रिया को समझना है, बहुत ही बारीकी से समझना है। देखिए यहां पर क्या होता है ना, ऑक्सीकरण में होता क्या है, ऑक्सीकरण को, ऑक्सीकरण को और यहाँ पर अवकरण की बात कर रहे हैं, ऑक्सीकरण अवकरण की। देखिएगा यहाँ पर क्या होता है ना, ऑक्सीकरण में ऑक्सीजन का जुड़ना, जुड़ना, बाकी हाइड्रोजन का निकलना और इलेक्ट्रॉन का निकलना, हाइड्रोजन का निकलना और इलेक्ट्रॉन का निकलना। अब देखिए इसको जिसमें किसी भी तत्व में जब ऑक्सीजन जाकर के जुड़ता है तो जुड़ने की यह प्रक्रिया ऑक्सीकरण कहलाती है। यानी किसी भी चीज़ का ऑक्सीकरण तभी होगा जब उसमें ऑक्सीजन जुड़ गया या उसमें से हाइड्रोजन निकल गया या उसमें से इलेक्ट्रॉन निकल गया, तो उसका हम समझेंगे कि ऑक्सीकरण हो गया। अवकरण यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ रहा है ना, यहाँ पर ऑक्सीजन का निकलना, बस इसका उल्टा चले जाइए, और बाकी सबका जुड़ना, हाइड्रोजन का जुड़ना और इलेक्ट्रॉन का जुड़ना। समझिएगा बात को। इस ऑक्सीकरण को एक और नाम से जानते हैं जिसको कहते हैं उपचयन। डरिएगा मत, कहीं उप ऑक्सीकरण के जगह पर उपचयन पूछ दे या उपचयन के जगह पर ऑक्सीकरण पूछ दे। इसको कहते हैं अपचयन, अपचयन देख रहे हैं ना, इसको इंग्लिश में कहते हैं ऑक्सीडेशन और इसको कहते हैं रिडक्शन, रिडक्शन कहते हैं। सुनिएगा ध्यान से, किसी भी तत्व के साथ, ठीक है ना, ऑक्सीजन का जुड़ना बाकी सबका निकलना ऑक्सीकरण कहलाता है, और किसी भी तत्व में ऑक्सीजन का निकलना बाकी सबका जुड़ना अवकरण कहलाता है। और जब ये दोनों प्रक्रियाएं किसी रिएक्शन में एक साथ देखी जाती है ना, तो इस प्रकार की अभिक्रिया को रसायन सॉरी ऑक्सीकरण अवकरण अभिक्रिया कहते हैं। May I have attention please, ध्यान से सुनिएगा। सपोज मान के चलिए H two plus O two आपस में अभिक्रिया करके एच टू ओ बनाया, ठीक है ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल करके। ये क्या है, रिडॉक्स रिएक्शन है। हाइड्रोजन के साथ क्या हो रहा है, ऑक्सीजन जुड़ रहा है। हाइड्रोजन के साथ क्या हो रहा है, ऑक्सीजन जुड़ रहा है। यानी एच टू को आकर आपने झांक कर देखा, यानी अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों के फल से जो उत्पाद बना, तो आपने इधर झांक कर देखा, हाँ क्या बना जी, अच्छा हाइड्रोजन तो जैसे को तैसे था, ऑक्सीजन वहाँ आकर के मिल गया, मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना, ये बात सर की कही हुई बात सही हो गई, ऑक्सीजन का जुड़ना हम यहाँ पर ऑक्सीकरण कहेंगे। क्या कहेंगे, ऑक्सीकरण। लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ क्या हो रहा है, लो, यहाँ पर देख रहे हैं ऑक्सीजन जी, ऑक्सीजन यहाँ पर है, लो यार, यहाँ पर आओ, यहाँ पर ऑक्सीजन देखो जुआ, यहाँ पर ऑक्सीजन तो सिंगल बन गया, मतलब कि ऑक्सीजन निकल गया, ऑक्सीजन के बगल में तो कोनो आया ही नहीं। इसका मतलब कि ऑक्सीजन का निकलना, ये भी बात सर का बात सही हो गई। यहाँ पर अवकरण ध्यान रखिएगा, जब भी इसका डिफिनेशन लिखना होगा, और इसका उदाहरण तो खैर ये लिख लेंगे, उदाहरण आपको समझ में आ गई I hope, लेकिन जब भी इसका माने डिफिनेशन लिखना होगा तो लिखिएगा, जब भी आपसे पूछते कि ऑक्सीकरण अवकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं या रिडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं या रिडॉक्स रिएक्शन किसे कहते हैं, तो बोलिएगा कि एक ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण अवकरण दोनों घटनाएं एक साथ देखी जाती है, इस प्रकार की अभिक्रिया को ऑक्सीकरण अवकरण अभिक्रिया कहते हैं या रिडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। बातें आपको समझ में आ रही है क्या? सुनिए फिर से समझ लीजिए। किसी भी तत्वों के साथ, किसी भी, सपोज मान के चलिए Mg के साथ अगर ऑक्सीजन जुड़ गया तो MgO बनना, मतलब Mg, Mg के साथ ऑक्सीजन जुड़ना, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर Mg, Mg का मैग्नीशियम का ऑक्सीकरण हुआ, अर्थात मैग्नीशियम ऑक्साइड में मैग्नीशियम ऑक्सीकृत हुआ। उसके बाद से बात आते हैं कि अगर सपोज मान के चलिए कि अगर MgO से अगर ऑक्सीजन बाहर निकल गया, ठीक है ना, तो सिंगल अगर मैग्नीशियम बच गया तो मैग्नीशियम ऑक्सीजन से बाहर निकलना अपचयन कहलाएगा, अवकरण कहलाएगा, यानी ऑक्सीजन बाहर निकल रहा है, यहाँ पर ऑक्सीजन है कि नहीं है, यहाँ से एक ऑक्सीजन बाहर निकल गया कि नहीं, अर्थात ऑक्सीजन क्या हुआ, अवकृत हुआ, यानी यहाँ पर ऑक्सीजन का क्या हुआ, अवकरण हुआ। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? फिर से समझिए ध्यान से सुनिए। किसी भी तत्व के साथ ऑक्सीजन का जुड़ना, सपोज यहाँ के के पास ऑक्सीजन आकर के जुड़ गया, ठीक है ना, क्या हो गया, पोटेशियम ऑक्साइड हो गए, के टू ओ, तो यहाँ पर क्या हुआ, पोटेशियम का ऑक्सीकरण हुआ। लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन का क्या हुआ, अवकरण हुआ, अर्थात ऑक्सीजन अवकृत हुआ। यहाँ पोटेशियम के साथ ऑक्सीजन जुड़ा है, यानी पोटेशियम, पोटेशियम ऑक्साइड में पोटेशियम का क्या हुआ, ऑक्सीकरण हुआ, अर्थात पोटेशियम, पोटेशियम ऑक्साइड में पोटेशियम ऑक्सीकृत हुआ। ये बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? सपोज मान के चलिए अभी, अभी आप सिंगल हैं, अगर आपका शादी किसी लड़की से हो जाए तो आप क्या हो गए, आप लड़की, मतलब आपके साथ लड़की हो गई, मतलब आप एक परिवार वाले हो गए कि नहीं हो गए। उसी तरीका से है कि अगर आपके साथ मतलब पोटेशियम है और पोटेशियम के साथ ऑक्सीजन आकर के जुड़ जाए, मतलब कि यहाँ पर क्या हो गया, पोटेशियम, पोटेशियम ऑक्साइड में जाकर के ऑक्सीकरण की घटना करके पोटेशियम ऑक्साइड बना दिया। बात समझ में आ रहा ना? उसी तरीका से होता क्या है ना कि हम लोग का भोजन एक प्रकार का आ, पूछता है कि ये उपचयन है कि अपचयन है, तो जानते हैं जब ऑक्सीजन का संयोग होता है ना तो हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन जाता है कि नहीं जाता है, तो ऑक्सीजन का संयोग होना ये उपचयन या ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है ना। तो भोजन का पचना भी क्या हो गया, माने ऑक्सीजन का संयोग होना, अगर यहाँ पर दिया है तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, उपचयन या ऑक्सीकरण अभिक्रिया हम कह सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि हम लोग भोजन पचाने के क्रम में ऑक्सीजन वातावरण से लेते हैं कि नहीं लेते हैं, तो ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है कि नहीं हमारे शरीर के अंदर, तो ऑक्सीजन का जहाँ जहाँ संयोग हो जाएगा उसको हम लोग ऑक्सीकरण कहेंगे, और जहाँ जहाँ ऑक्सीजन का निकलना हो जाएगा यहाँ पर अपचयन कहेंगे। बातें समझ में आ गई। अब यहाँ पर आइए बात करते हैं अगला, ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं। बड़ी आसान है जी, ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी, ये सेकंड लास्ट टॉपिक है। उसके बाद से संक्षारण और विकृत गंधीयता के बारे में बताते हुए इस चैप्टर की समापन हम करेंगे। सुनिएगा ध्यान से, आप भी कहेंगे कि बड़ा आसानी से सब चैप्टर को समाप्त कर दिया। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहते हैं भाई, सुनो, ऊष्माक्षेपी में जिसमें ऊष्मा का अवक्षेप बन रहा हो, यानी जिसमें ऊष्मा ऊर्जा के साथ ऊष्मा निकल रहा हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी कहते हैं। सपोज मान लीजिए हाइड्रोजन को अगर आप जला रहे हैं तो वहां से ऊष्मा निकल रहा है कि नहीं, और ऊष्मा के रूप में ऊर्जा निकल रहा है कि नहीं, तो ये क्या है, एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। सपोज मान के चलिए कि हम लोग जब खाना पूरा पच जाता है तो हम लोग ऑक्सीजन भले ही लेते हैं, ऑक्सीकरण की घटना होती है हमारा भोजन पचने के क्रम में, लेकिन जो हम लोग नाक से निकालते हैं कार्बन डाइऑक्साइड तो थोड़ा सा गर्म होता है कि नहीं, उसको महसूस करके देखिएगा, हल्का सा नाक से निकलने वाली हवा थोड़ा सा गर्म महसूस होती है, ये एक प्रकार की क्या है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात करते हैं ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं। ऊष्माशोषी अभिक्रिया का मतलब हुआ कि जिसमें ऊष्मा का अवशोषण हो रहा है, जिसमें ऊष्मा का शोषण हो रहा है। सपोज मान लीजिए लोहा है, लोहा को आग के ऊपर रख दीजिए तो सबसे पहले लोहा क्या करेगा, ऊष्मा को अवशोषित करेगा, मतलब बोले तो टेम्परेचर को पहले अवशोषित करेगा, अवशोषण करेगा, पहले पूरा का पूरा टेम्परेचर ले लेगा, ये पूरा का पूरा जब गर्म हो जाएगा तब जाकर के उसमें से ऊष्मा निकलेगा, तब उसमें से जाकर के गर्मी हमको महसूस होगी। इसका मतलब कि पहले लोहा क्या किया, ऊष्मा को अवशोषित किया। तो इस प्रकार की अभिक्रिया क्या कहलाती है, ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहलाती है। समझ में आ रहा है ना। सपोज मान लीजिए सी ए सी थ्री को तोड़ने के लिए आपने क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी प्रवाह किया या कोई एनी सोर्स ऑफ मतलब हीट को मतलब क्या किया, इस पर प्रवाह करने की कोशिश किया, इसको तोड़ा, C A O plus C O two में टूट गया। अलग बात है कि C A O C O two में टूटा, लेकिन C A C O three को तोड़ने के लिए आपने एनर्जी दिया कि नहीं, एनर्जी के रूप में चाहे हीट दिया, चाहे कोई भी किसी भी सोर्स से आपने टेम्परेचर देने की कोशिश किया कि नहीं दिया। तो यहाँ पर जब अगर आप ऊर्जा लगा रहे हैं, आप अपना एनर्जी लगा रहे हैं, यहाँ पर आग चाहे इलेक्ट्रिसिटी कुछ भी दे रहे हैं इसको तोड़ने के लिए, तो समझ जाइए कि यहाँ पर टूटने के लिए क्या हो रहा है, यहाँ पर ऊष्मा का शोषण हो रहा है। तो जब यहाँ पर ऊष्मा का शोषण हो रहा है, इसका मतलब कि यह एक प्रकार की क्या है, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया है। अब आइए बात करते हैं संक्षारण और विकृत गंधिता किसे कहते हैं। संक्षारण और विकृत गंधिता किसे कहते हैं, बहुत ही आसान टॉपिक है जी, संक्षारण और विकृत गंधिता, ये लास्ट टॉपिक है और इसको समझने के बाद वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा। सुनिए, अगर संक्षारण की बात करें, ठीक है ना, तो संक्षारण एक ऐसी प्रोसेस है ना जिसमें किसी भी, सुनिएगा ध्यान से, किसी भी ठोस पदार्थ हवा और नमी के संपर्क में, यानी धातु है, धातु ही ठोस होता है ना, तो कोई भी धातु या ठोस पदार्थ हवा और नमी के संपर्क में आकर के जंग लग जाता है और जंग लगने के बाद वो रंग से बेरंग हो जाता है, उसका पूरा का पूरा ज्योग्राफिया बदल जाता है। तो इस प्रकार की प्रोसेस, इस प्रकार की प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है। यानी कि संक्षारण क्या है, ये एक माने किसी भी पदार्थ को बर्बाद करने की प्रक्रिया है। विकृत गंधिता भी क्या है, ये भी किसी भी पदार्थ को बर्बाद करने की प्रक्रिया, लेकिन दोनों में अंतर है, समझिएगा, what is the difference between both. सुनिएगा, संक्षारण क्या है कि किसी ठोस में कोई ठोस जब हवा और नमी के संपर्क में आता है, जब हवा और नमी के संपर्क में आता है ना, तो ये बेचारा जंग लग जाता है, जंग लग जाता है और ये जंग लग करके सड़ना शुरू कर देता है और सड़ने के साथ साथ पूरे तरीके से ये बर्बाद होना शुरू हो जाता है। मतलब ये जंग लगना, हवा और नमी के संपर्क में जंग लगने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? संक्षारण कहलाती है। और ये संक्षारण कब कहेंगे? जब किसी ठोस में हवा और नमी का संपर्क हो रहा है तब, यानी किसी भी ठोस पदार्थ में हवा और नमी का संपर्क हो रहा है और ये संपर्क से अगर वो जंग लग जा रहा है या रंग से बेरंग हो जा रहा है या इसका जुग्राफिया बदल जा रहा है, पूरी तरीके से बर्बाद हो जा रहा है, तो बर्बाद होने की यह प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है। लेकिन बात आती है कि सर तो विकृत गंधिता क्या है? तो देखिए मैं बता रहा हूँ, इसमें क्या होता है ना कि इसमें भी कोई भी पदार्थ, ठीक है ना, क्या होता है, तेल या कोई भी तेल या वसा युक्त, वसा युक्त, ठीक है ना, इसमें भी कोई तेल या वसा युक्त समोसा, पकौड़ी, अदरक लहसुन प्याज, जो भी आप चीज़ें जो छाना बघारा हुआ चीज़ होता है ना, जो आप बड़े ही मज़े से खाते हो, वो जंक फूड के नाम से हम लोग जानते हैं। कोई भी तेल या वसा युक्त खाद्य पदार्थ, खाद्य पदार्थ समझते हो ना, खाद्य पदार्थ जो खाने वाला पदार्थ होता है, कोई भी तेल या वसा युक्त खाद्य पदार्थ समझिएगा, ये थोड़ा सा ठोस से सॉफ्ट होता है कि नहीं होता है, हालांकि ये भी ठोस के कैटेगरी में हम ला सकते हैं, लेकिन कोई भी तेल या वसा युक्त खाद्य पदार्थ हवा और नमी के संपर्क में, ये भी हवा और नमी के संपर्क में जाता है और ये हवा और नमी के संपर्क में जा करके जब खराब हो जाता है, इसमें महक आने लगती है, इसमें दुर्गंध आने लगता है, तो इस प्रकार की प्रक्रिया विकृत गंधिता कहते हैं। और गंध से गंध का डिफिनेशन जरूर दे दीजिएगा, याद आ जानी चाहिए। गंध से क्या याद आ जाएगा, क्योंकि संक्षारण और विकृत गंधिता में थोड़ा सा डिफरेंट नहीं समझ में आ रहा हो, तो विकृत गंधिता से गंध से गंध याद आना चाहिए, दुर्गंध याद आना चाहिए, ठीक है ना। और दुर्गंध को किसी को माने किसी भी दुर्गंध को खुशबू मत समझ लीजिएगा, ठीक है ना। सुनिएगा ध्यान से, किसी भी तेल या वसा युक्त खाद्य पदार्थ जब हवा और नमी के संपर्क में, जैसे देखते हैं कि शाम का बना हुआ चावल जब सुबह में आप लेकर के खाने के लिए तैयार होते हैं ना, तो अजीब तरीके से हो जाता है, मतलब बड़ा खराब महकने लगता है, क्योंकि वो हवा और नमी के संपर्क में आ जाता है। या कोई भी मान के चलिए कि पुलाव बना है या बिरयानी बना है, अगर उसको ऐसे ही छोड़ देते हो ना, बारह या तेरह घंटा के बाद जब गर्मी का मौसम होता है ना, बारह तेरह घंटे के बाद अजीब महकने लगता है, अजीब तरीके से हवा और नमी के संपर्क में आकर के वो अजीब तरीके से दुर्गंध देने लगता है। तो जब भी कोई तेल या वसा या किसी भी मतलब तेल या वसा युक्त खाद्य पदार्थ को अगर ऐसे ही छोड़ दीजिए और हवा और नमी के संपर्क में आ जाता है और आने के बाद वो दुर्गंध देना शुरू कर दें, तो इस प्रकार की प्रक्रिया विकृत गंधिता कहलाती है। मैं I have your attention please, फिर से इस बात को समझ लीजिए कि संक्षारण किसे कहते हैं, कि संक्षारण में होता यह है कि जब भी कोई धातु या ठोस पदार्थ हवा और नमी के संपर्क में आकर के अपना रंग खो देता है, सड़ना गलना शुरू कर देता है, तो इस प्रकार की सड़ने और गलने की प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि जब भी कोई तेल या वसा युक्त खाद्य पदार्थ हवा और नमी के संपर्क में आकर के अपने सुगंध को खो करके दुर्गंध का रूप धारण कर लेता है, यानी दुर्गंध वाली जो है ना महक धारण कर लेता है, तो इस प्रकार की प्रक्रिया क्या कहलाती है, विकृत गंधिता कहलाती है। क्या बातें आपको समझ में आ गई कि जब भी कभी तेल या वसा युक्त खाद्य पदार्थ हवा और नमी के संपर्क में आकर के अपनी सुगंध को खो देता है, दुर्गंध को अपना लेता है और महकने लगता है, तो ये इस प्रकार की प्रक्रिया क्या कहलाती है? विकृत गंधिता कहलाती है। तो I hope कि ये पूरा का पूरा लेसन बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा ना तो इस सेशन के साथ, ठीक है ना, इस सेशन के साथ एक कमेंट जरूर बनता है, लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि सर इसका अगला चैप्टर लेकर के आइए। अगर आप कमेंट करेंगे तभी हम बनाएंगे, अन्यथा मैं आपका इंतजार करूंगा कमेंट का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।